सो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका new tech Abhishek में। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हैं कि आपका मोबाइल कहीं भी खो जाए और आपको तुरंत से पता चल जाए, आप पुलिस केस ना करें, ना कि पुलिस झमेले में फंसे, तो फ्रेंड्स आज आप बिल्कुल सही वीडियो में हैं, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अपना चोरी हुआ मोबाइल आप घर बैठे कैसे पता कर सकते हो, उसका एग्जैक्ट लोकेशन कैसे पता कर सकते हो। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। और फ्रेंड्स आप जो चोरी हुए मोबाइल में ईमेल आईडी डाल के रखे हैं, उस ईमेल आईडी और पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद आप चुटकियों में आप अपने मोबाइल को पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वो कौन सी एप्लीकेशन कहाँ से डाउनलोड करना है, क्या क्या सेटअप करना है, यूज कैसे करना है, इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। फ्रेंड्स वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं कीजिएगा, ताकि जो कुछ मैं आपको समझाऊं वो आपको प्रॉपर रूप से अच्छे समझ में आ जाए। और फ्रेंड्स वीडियो के स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यहाँ पे जो आप वीडियो देख रहे हैं उसमें आपको लाइक के बटन दिखाई दे रही होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो फ्रेंड्स इस लाइक के बटन को प्रेस करके मैं वीडियो को लाइक कर लीजिए। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहे है उसको प्रेस करके मैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करके यहाँ पे ऑल बटन में प्रेस कर दिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको कमेंट सेक्शन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिंपली लिख देना है लोकेशन ट्रैकर। तो फ्रेंड्स इतना लिख के आपको सेंड कर देना। उसके बाद चैनल के आइकॉन के ऊपर प्रेस करना, जैसे ही प्रेस करेंगे कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आपको अबाउट सेक्शन चाहिए ना, नीचे स्क्रॉल करना, तो यहाँ पे आपको हमारे इंस्टाग्राम पेज की लिंक मिल जाएगी, जहाँ जाकर आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिए, ताकि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई परेशानी या प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्ट मुझसे इंस्टाग्राम पे बातें कर सकते हो। उसके बाद एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको वीडियो के टाइटल प्रेस करना है। टाइटल प्रेस करते हुए वीडियो के डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगी, यहाँ पे डाउनलोड ऐप्स का ऑप्शन आएगा, उसके नीचे एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी, जहाँ जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका आपको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ेगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप से एप्लीकेशन आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगी। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वही ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन होना है जो कि आपका मोबाइल चोरी हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास दो मोबाइल हैं तो फ्रेंड्स आप फर्स्ट वाले मोबाइल का ईमेल आईडी यहाँ पे आप डाल के देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आप इस ईमेल आईडी का पासवर्ड यहाँ पे डाल दीजिएगा, तो मैं यहाँ से फटाक से ईमेल आईडी का पासवर्ड डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने लॉगिन कर लिया है और ये किस मोबाइल में यहाँ पे बता रहा, उस मोबाइल का लास्ट सीन भी दिखा रहा है और यहाँ पे उसकी बैटरी वगैरह भी दिखा रही। तो आप आप उस मोबाइल में यहाँ पे प्ले साउंड भी कर सकते हैं, और ताकि जैसे ही आप प्ले साउंड करेंगे तो उस मोबाइल में रिंगटोन जाने लगी। और यहाँ पे आप सिक्योर डिवाइस मतलब आप उसके मोबाइल को लॉक भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप उसका लोकेशन भी देख सकते हैं कि देखिए फ्रेंड्स ये मोबाइल मेरे आसपास ही रखा हुआ है, इसलिए मुझे यहाँ पे ये लोकेशन बता रहा है। और फ्रेंड्स ये वाला मैंने ईमेल आईडी किस किस मोबाइल में दिखा है, यहाँ पे ये सारे ईमेल मोबाइल के यहाँ पे मॉडल दिखा रहे हैं। यहाँ पे एक मैंने डाला है वन प्लस सेवेंटी प्रो, इसी टाइप से मेरा दूसरा मोबाइल है ओप्पो एफ नाइन, यहाँ पे तीसरा मोबाइल है रियलमी सेवन प्रो और यहाँ पे आप चौथे मोबाइल को भी देख सकते हो ओप्पो रियलमी थ्री। सारे मोबाइल मेरे आसपास ही रखे हुए हैं, इसलिए यहाँ पे लोकेशन सारे मोबाइल का एक ही दिखा रहे हैं। यहाँ पे आप मोबाइल में साउंड को भी लगा सकते हो और मोबाइल का परसेंटेज वगैरह भी देख सकते हैं, उसका डाटा वाईफाई सब कुछ यहाँ पे आप चेक कर सकते हो और लोकेशन पे जाके आप उस मोबाइल को उठा भी सकते हैं। Thank you friends.